कि स्वागत है आप लोग का यूपीपेसे मेंटर ग्रूप पे हम लोग अक्टूबर नॉमबर का करिंटा फिर देख रहे हैं ठीक है अक्टूबर नॉमबर अपकोर्स तुवजर पाइस का ही देख रहे हैं और आज का जो लेक्चर होगा हमारा यूजना परियूजना पर जो मोस्ट इंपोर्टेंट करेंट अफिर है यूजना परियूजना से जुड़ा हुआ उसको कवर किया जाएगा चली कवर करते हैं तो हम लोग बात करेंगे यूजना और परियूजना के बारे में देखी पहला नियूज मेरा अक्टूबर नॉमबर में कि भारत बुनिया परियूजना विकास निधी यह यूजना किसने लाया है अर्थात आई आई टी डी एफ यूजना कौन से मंत्राले के द्वारा लाया गया है तो बीत मंत्राले में भी बहुत सारे विभाग हैं तो बीत मंत्राले के कौन से विभाग आर्थिक कारिव विभाग द्वारा ठी विप्तिय सहायता देने के लिए यह योजना लाया गया है। किसके द्वरे लाया गया है? विप्तमंत्रा लेके द्वरे और कौन से विभाग? आर्थेकारे विभाग. यह हो गया पहला। दूसरा है कि केंदरी बैंक डिजिटल मुद्रा थोक का परियोगिक परिचालन हुआ इसमें जो केंद्रे बैंक डिजिटल मुद्रा थोक है उसमें क्या इसके द्वारा क्या किया जाएगा तो जो भी हमारे गौवर्मेंट सिक्योर्टी होते हैं सरकारी प्रतिबूतियां होती हैं उनको दिवित्यक बजार में लेंदेन के लिए यह डिजिटल रूपया का उपयोग किया जाएगा कौन सा जो डिजिटल मुद्रा थोक है डिजिटल रूप से लॉंच किया गया किसने किया है आर बीआई ने लॉंच किया है तो जो भी गॉर्मेंट सेक्योर्टी होगा या सरकारी प्रतिवुतिया होगी वो दित्यक बजार लेंदेन में किया जाएगा ठीके ना और आर बीआई में इसका परियोगिक परिचालन के लिए कितने बैंकों को चैन किया है तो नौ बैंकों को चैन किया है यह दिया रखना नौ बैंकों को चैन किया है नेक्स्ट हम लोग चले तो मिसन लाइफ मिसन लाइफ किससे जुड़ा हुआ है ये परियावरण के जिवन सहले से जुड़ा होगा है ये मिशन परियावरण सुरक्षा और सुरक्षाणे से संबंदुत है मिसलाइफ सीधे पूछ लिए जाگे किस संरक्षे किसे संबंदित है कि सब्सकरbuilt है तो बहुत बते इंडिकर लेnor को अब ० कि ये कि इस schemes कर दो वार साचियों एंटॉनियों गुट्रेश के परजंस पे यह मिसिन लॉंच किया गया तो बेरी इंपॉर्टेंट ये भी पता चल गया कि ये पहले भी थैं और अभीवी हैं तो ये भी पता चल गया दूसरी बात है कि स्टेचू आफ यूटि कहां पे है कि तो एक तानगर में है और मिसल लाइफ किसे जुड़ा हुआ है तो मिसल लाइफ परियावरान स्रक्षा और स्रक्षा से संबत्य थे या परियावरान के लिए जीवन सहली ठीक ना लाइफ का मतलब इसमें परियावरण के लिए जीवन सहली की बात हो रही है ठीक है ना थी बात ध्यान रखना नेक्स्ट ट्रेज आउटसाइड फॉरेस्ट इन इंडिया टॉफी टॉफी कारकरा में स्टार्ट हुआ है और वेरी इंपोर्टेंट कहां से स्टार्ट किया गया है ठीक है ना असम सरकार और इस एजनसी फॉर इंटरनेशनल डबलमेंट या यूसेड के द्वारा मिलके इस कारकरम की सुरुवात किया गया है और असम में ही इसका सुरुवात हुआ ट्रेजर क्यों किया गया है जो भी रिजलेंट कहें कि जो हमारे फॉर्मर है वह फॉर् कर्यडित के रुप में ुप्यों किया जाएगा ठीक है ना ट सभी कब मतलब व्लन्टेसं किया जाएगा और इसमें कार्बन क्रेडित के तुरू इसको खयदा और we किया गया है किससे जुड़ा हुआ है तो जैसे ही मालूम है forest टीज आउटसाइड forest जो forest है उसके साइड आउटसाइड क्या लगाना ट्रीज लगाना उसे क्या होगा former को farmer को income बढ़ेगा ठीक है sustainable development होगा दुसरी बात है कि carbon credit, carbon capturing capacity बढ़ जाएगा, carbon capturing बढ़ जाएगा, तो इसके carbon credit rate के थ्रूँ क्या किया जाएगा, खरित फरुक्त किया जाएगा, खरित फरुक्त किया जाएगा, तो वो उसे भी लाव होगा, नेक्स्ट, One Health Sanjukta Karyozna, One Health Sanjukta Karyozna किसके द्वारा लांच किया गया, तो बेरी इपोर्टेंट याद रखना, WAHO, UNEP, FAO, और WOAH, इसके द्वारा ये 5 संस्थाएं हैं, इनके द्वारा लांच किया ये 4 संस्थाएं, कौन है, WAHO, World Health Organization, UNEP, परियोजना, जिसका नाम है वायव अमरित, पराली परियोजना है, पराली जो जानते हो कि देलि में, सबसे ज़्यादा जो पंजाब और हर्यारा में जलावे जाते हैं, उस पराली से धूम्द या स्मॉट फरमिशन ज़्यादा होता है, और दिल्ली उससे ज़्यादा ग्रसित है, तो पराली को परबंद करने के लिए, एक परियोजना लाया गया है वाई अम्रिद परियोजना किसके द्वारा लाया गया है यह परियोजना लॉंच किया है CII भारतिय उद्योग परिसंग ठीक है भारतिय उद्योग परिसंग द्वारा यह लॉंच किया गया है कहां पर यह संगरूप के साथ भागिदारी किया है कौन भारती ये उद्यूख परिशन ठीक न तो वाई अम्रित भी ध्यान रखना CIA द्वारा हुआ है और प्रावली प्रबंध प्रियोधना का ही नाम है वाई अम्रित ये दोनों में से कुछ भी पूछले आप तयार रहिएगा नेक्स्ट भारत अफरिका सुरक्षा फैलोसेफ कारकरम ये भारत अफरिका सुरक्षा फैलोसेफ कारकरम जैसे की मालूम है कि डेफ एक्सपो कहां हुआ था तो पहले तो अगर जानते हो तो ठीक है और नहीं तो फिर यहां जान लो कि डेफ एक्सपो 2022 हुआ था गाधी नगर गुजरात में, यहां पे भारत और अफरीका के रक्षा मंत्री के बीच में संबाध हुआ, और यह दूसरा संस्करण था, इसी संस्करण के दोरान भारत अफरीका सुरक्षा फेलोसिफ कारकरम का लॉंच किया गया, ठीक है न, तो हमें बैसेकली यहां पे कि इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं रखता है कि भारत अफ्रीका सुरक्षा फैलो से पूछ लिया जाएगा लेकिन डेफ एक्सपो तो जरूर पूछा जा सकता है इसलिए हमने इसको ला दिया कि एक अलग तथ्य भी आ जाएगा ठीक है नेक्स्ट प्रधान मंत्री जन आरयोग योजना अच्छा इसको इतना हम डिटेल में पड़ते हैं हम सिखे जाने कि जो हमारा प्रधान मंत्री जन आरयोग योजना या आई सुमान भारत प्रधान मंत्री जन आरयोग योजना स्टार्ट हुआ था तो आप लोग बता सकते हो क कि किए प्रेड़ा से स्टार्ट हुगा था यह गुज्रात में एक चला था अमरितम मुखे- मंत्री अंप्रितम- compose myNET कब से चला था 2012 में चला था और इसमें गरिब नागृटी कों को बिमारी और चिकिस्ताब करहेड़ेतु सहता, प्रहदान किया जाता था इसमें मुख्यमंत्री अम्रित्म योजना को सफलता देख करे लिए यौजना के सफलता देख के 2018 में हमारे प्रधान मंत्री ने आइस्वान भारत की सटाट की थी तो बस ये ध्यां रखना है इसे लिए इस point को या इस slide को बनाया है नेक्स्ट है कि PM divine किसे जुड़ा हुआ तो PM divine ये नॉर्थ इस्ट के लिए ये विकास पहल है नॉर्थ इस्ट छेत्र के लिए परधामंत्र की विकास पहल है जिसको PM divine बोला है यह 100% 100% कंच्डरी बित पॉस्ट क्या हैं हंडेड परसेंट क्या है कंधर द्वारा बित पोसित किया जाएगा PM divine और ये कंधरी योजना है तो जब भी पूछे तो PM divine कंधरी च्छेत्र क्यों जना है 100% किसको द्वारा बित पोसित किया जाएगा केंजरे या सेंटर कॉवर्मेंट के गवारा, ठीके ना, महाकाल, महाकाल लोग परियोजना, इसका, इस परियोजना का, उधाटन कौन किया, तो हमारे परिधान मंत्री, मोदी सर ने किया, और उजयन में किया, ठीके ना, उजयन में, उजयन कहा है, मध्य पर्दिस में, में कितने प्त्सम के आनंद को दुर्स् at कौण 108 लगाए गये हैं त्गी फ्लेक्सी फियोड इस्ट्रॉग हाई-इलेक्रिकल वेहाइब्स प्रियोजना इस परियोजना को सुरुवात किसने किया गया है किसने किया है तो टोईटा द्वारा इसको सुरुवात किया गया है दूसरी बात है कि इस पाइलट जो परियोजना चलेगा इसका उसमें 100% पेट्रोल ठीक है 100% पेट्रोल और उसके साथ इतनौल 20-100% मिलाया जाएगा इसमें और साथ ही साथ मतलब कि हाइब्रीड बात हो रही है तो हाइब्रीड में क्या होगा पेट्रोल होगा और एलेक्ट्रिक सक्ति से संचालित होगा और पेट्रोल में क्या किया जाएगा इतनौल मिला जाएगा तो फ्लेक्सी फ्यूल स्ट्रॉंग हाइब्रीड एलेक्ट्रिक व और ये पोर्टल बनाने वाला भारत का पहला राज बन गया, तो PM गति सक्ति पर कौन सा राज पोर्टल बनाया है तो गुजराख बनाया है ठेके न यही ध्यान रखना, अब देखो युवा 2.0 सटाट हो गया है युवा क्या है कि जो भी युवा लेकळ IPS उनको Mark DOUerson के लिए परधान मंत्री की युवा नाम से बोला जाता है कौन से Metro को इसको इस्टार्ट किया गया तो सिक्छा मंत्राले की दवारा इस्टार्ट किया गया और सिक्षा मंत्राले के उच्छा विभाग द्वारा इसकी सुरुवात की गई यह वाँ 2.0 को ठीक है अब इस युजना का कारियान्यवन एजन्सी कौन है तो ध्यान रखना नेशनल बुक ट्रस्ट है ठीक है नेशनल बुक ट्रस्ट है भारत नेशनल बुक ट्रस्ट है इसको बोलेंगे यह धर होना चाहिए ठीक है ना तो यह ध्यान रखना नेशनल बुक ट्रस्ट भारत नेशनल बुक ट्रस्ट है यह वा 2.0 का करवानन एजन्सी कौन है इंप्लिमेंटेंशन एजन्सी कौन है भारत भारत नेशनल बुक ट्रस्ट की बात ह हैं महत्मा गाधि रूरल इंडस्ट्रियल पार्क योजणा इसमें क्या होगा जो रोजथ गार क्या ना येकि में 36 गड़ में 300 300 रूरल इंडस्ट्रियल पार्क लगाए जाएंगे 300 ठीक है उनका भूमी पूजन भी हो गया तो मात्मा गाधी रूरल इंडस्ट्रियल पार्क की योजना किसके द्वारा लांच किया गया और ग्रामेट परिवारों को रोजगार और राये के साधन बर ऐसा हुव है कि 32 मेटर का लंबा खंड बार में चालो किया गाए संधे 32 किलो मेटर तक कहिं ऐसा नहीं वा था कि हमारा में ग्री позвол पर में तो पहली बार 32 किलो मेटर रहें इसी को देखा जा सकता है आ। और झाना कि स्टार्ट किया लि Eargy प्लस गिस ने प्रणत्रयक किय मऀऑनी विकासखंट कि ग्राम-पंचायत तालपूरा में इस योजना का शुबह रहच मंत्र calcul मंत्र डेट यूजना कि इसके त्वारा ah मीशन निरामया किसके त्वारा शुप न्यूंट kia गया एक अधिया के एश्टि जैसे इस कinas लखनव में है, वहाँ से स्टार्ट हुआ है, ठीक है ना, इसका इम क्या है, उदेश ही क्या है, मिसन निरामया का, निरामया का उदेश ही ये है, कि जो स्वास्त प्रणाली को क्या करना, मजबूत करना, और साथ ही साथ, जो पैरा मेडिकल वाले स्टाफ होते हैं, पैरा मेड को मजबूत करने के लिए और पैरमेड harperms का की गुंवता में बदलाव के लिए स्टार्ट किया गया कहां से किया गया है लक्ष्णों के स्टीपीजे से स्टार्ट किया गया गया किसके दवरा यह किया गया है आधित नाध हमारे cm region जो इसके हैं ठीक न है क्या से कपर बात कि इसके की सार्य मात्राल कनजरों तो ध्यान रखनेड है मिश्शन्क कर्सान क लेंड़ी मंगरण डूसरा क्या है फूट प्रोसेसिंग और इन्डस्ट्री1 of food processing and industry, यह इसके दोरा स्टार्ट हुआ है, और किरसी इसमीं किसान के लेड मंत्रा ले के दोरा, ठीक न, आ थे इसमें बड़ी बात क्या है, कन्वर्जिन्स पोर्टल में कि किर्सी आउसन रचना कोस और प्रधान मंत्री सुक्ष, खाद उद्योग, उनियन योजना और प्रधान मंत्री किसान संपता योजना के अंतरगत ये पोर्टल लॉंच किया गया, तो तीन योजना के अंतरगत ये पोर्टल लॉंच किया गया, convergence portal दो मिनिस्ट्रे हैं और तीन योजना है किरसी आवसन रचना कोस और दूसरा है हमारा प्रधान मंत्री सुक्ष खाद उद्योक उनियन योजना और तीसरा है प्रधान मंत्री किसान संपता योजना के अंदरगत ये पोर्टल की शुरुवात हुई है ठीक है अब नेक्स्ट इसराइल के बनावर् गिलौन द्वारा अरत्ला गाजियाबद से इस पर्योजना के शुरुवात हुआ किस के assumptions से हुआ अब सारास पर्योजना के जुड़ा हुआ है तो महला से सकतिकरण से जुड़ा हुआ है सारत परियोजना और खुसी फांडेशन के सहुआ है महिला से सक्षिकरण में मासिक धर्म सोक्षिता और जागरूटा को बढ़ावा दिया जाएगा तो एक महिला से सक्षिकरण किया जाएगा जो मासिक या मंथली पिरियर्ट जो आता है उसकी सोक्षिता और जागरूटा को बढ़ावा दिया जाएगा सारस परियोजना में ध्य पहरती क्रिपको यही जब किसम भारती को परक पर इंगे हैं तो किर्चा किया गया है तो और शिंबर किया गया है नेक्स्ट प्रधान मंत्री मत्से संपदा योजना कोई बड़ी बात नहीं है, 10 सितंबर 2021 को ये स्टार्ट हुआ था, तो ये दूसरी बर्सगाट मनाई गई है प्रधान मंत्री मत्से संपदा योजना का, बस ये ध्यान रखना है, और 19-20 से लेके 21-22 तक 14-23% की ब्रिदी कि हो गया है मत्से पालन में, तो ये प्रधान मंत्री मत्से संपदा योजना में, जब भी मेंस में होगा, तो देख ये आगड़ा मिल गया, कि मत्से पालन की छेतर में, कितना ब्रिदी किया है, 19-20 और 21-22 के बीच में, ये 14.3% ये सिधे 14% बोल दो, ठीके ब्रिदी किया है, और आज तर का देखा जाए कि इसहीं में, मचली को अत्पादन कितना हो गया है, 161.87.6 ठटन हो गया है, जो सारुकलीन आज पहुंछ गया है, सबसे ज्यादा मचली को हुआ है, व्रिद्न ये गद्नी नहीं होगा, इसों ये प्रधान मंत्री मत्से संपदा योजनांब कि बात किया तो सिर्फ दूसरी बर्सगार्ट बनाया गया है तो कभ इस्टार्ट किया गया है यह बात पता होना चाहिए ठीक है दस सितंबर 2022 को इसको क्या बात दूसरी बर्सगार्ट बनाई गया है तो इसको मतलब कि 20 में स्टार्ट किया हो गया होगा तभी ठीक इस बात को जहान रखना आप बढ़िया नाम है तंटेया मामा आर्थि कल्यार्ड किसके दौरा स्टाट क present to you five उनकी और można को तंटेया मामा आर्थि कल्यार्ड सिंद्र ना मा itष्टार्ड किया गया है, MP के द्वारा किसके लिए है ST के युवाओं के लिए ठीक ना आर्थी कुर्प से सकते करण करने के लिए ठीक ना भगवान बिर्सम उंडा स्वारोजगार योजना भगवान बिर्सम उंडा स्वारोजगार योजना ये लगता है कि नाम से कि ये बिहार या जर्खण में चलाया जागा लेकिन नहीं सर ये चलाया गया है स्टार्ट किया गया है MP में इसलिए doubt create करेगा तो MP में ये चलाया गया है भगवान बिर्साम उंडा सुर रोजगार योजना MP में ठीक ना तो ये हमारा आज का जितना योजना प्रियोजना था अप्टूबर से लेके नॉमबर तक वह कवर कर लिया अगर आप लोगों को पसंद आया तो लाइक जरूर टड़िएगा कमेंट भी करिएगा अपने दोस्तों के साथ सेर करिएगा और सब्सक्राइब भी करिएगा चले थैंक यू थैंक यू सुमच